अंबाझरी झील के पास डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर सांस्कृतिक भवन की जगह व्यावसायिक उपयोग के लिए एक निजी कंपनी को दी गई है। इससे अंबेडकर समाज आक्रामक हो गया है। राज्य सरकार की इस कार्रवाई के विरोध में प्रदर्शन, अनशन और मार्च का आयोजन किया गया है। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान कांग्रेस नेता किशोर गजभिये द्वारा दी गई है। पत्र परिषद के दौरान किशोर गजभिये बोले, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को 1956 में nagpur नगर निगम द्वारा सम्मानित किया गया था। उसी वर्ष बाबा साहेब की मृत्यु हो गई। नगर निगम द्वारा उनकी स्मृति में अंबाझरी गार्डन के पास 20 एकड़ क्षेत्र में डॉक्टर अंबेडकर सांस्कृतिक भवन का निर्माण किया गया। नगर निगम द्वारा ठीक से रखरखाव और मरम्मत करने में विफल रहने के कारण इमारत जर्जर हो गई, जिसके बाद भवन के मरम्मत के लिए राशि की मांग की गई। इसके बाद नगर निगम ने भवन की मरम्मत के लिए राशि भी स्वीकृत कर दी। हालांकि corona काल के 2 साल में भवन का परिसर महाराष्ट्र पर्यटन निगम को दे दिया गया। नए दस्तावेज में अंबेडकर भवन के परिसर का अस्तित्व समाप्त हो गया। राज्य सरकार द्वारा अंबाझरी पार्क के विस्तार के रूप में 44 एकड़ भूमि messrs Garuda amusement park nagpur private limited इस कंपनी को हस्तांतरित किया गया। इसी के विरोध में ये आंदोलन किया जाएगा।
देखिए, nagpur में अंबाझरी गार्डन है। ये गार्डन के परिसर में 20 एकड़ जगह डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इनके स्मारक के लिए राखी हुई थी। ये जगह महाराष्ट्र सरकार ने 1974 यानी आज से करीब, आ, एक आ, समझ लीजिए कि 46, 47, छियालीस, सैतालीस साल पहले ये ज़मीन महाराष्ट्र सरकार ने nagpur महानगर पालिका को दी थी। इस ज़मीन के दो हिस्से थे, एक डॉक्टर अंबेडकर स्मारक 20 एकड़, दूसरा आ, गार्डन परिसर और तीसरा हट एरिया। हट एरिया यानी छोटे-छोटे दुकान लगाने के लिए जगह। तो ऐसे तीन एरिया थे। तो हट एरिया की जगह 6 एकड़ थी और गार्डन की जगह 19 एकड़ थी और बाबा साहेब अंबेडकर की जगह, स्मारक की जगह 20 एकड़ थी। तो ये 20 एकड़ जगह वहाँ पर पिछले 40 सालों से वहाँ है। वहाँ पर एक सांस्कृतिक सभागृह था, जो सांस्कृतिक सभागृह उसका फोटो हमारे पास है, हम सबको दिखा सकते हैं और वो रिकॉर्ड में भी है कि डॉक्टर अंबेडकर स्मारक कैसा था। तो उस समय जो महानगर पालिका की स्थिति थी, उन्होंने अपने हिसाब से ये स्मारक बनाया था। तो ये जो, अ, स्मारक है, ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का स्मारक है और ये स्मारक वहाँ पर पिछले कई दशकों से अस्तित्व में था। तो इस प्रकार से वो, अ, स्मारक था। लेकिन अचानक एक दिन जून महीने में, जून 21 में अचानक एक दिन ये स्मारक तोड़ा गया और वहाँ पर स्मारक के चारों ओर टीन पतरे लगाए और जिसको भी ये काम दिया गया था उसने उसको तोड़ दिया, ज़मींदोस्त कर दिया और लेटर लिखा उसने महाराष्ट्र टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को कि ये हवा के कारण गिर गया। फिर इसके ऊपर हमने मोर्चा निकाले, पुलिस को कंप्लेंट किया, कलेक्टर को कंप्लेंट किया, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कंप्लेंट किया, निवेदन दिया, पुलिस ने हमारी एफआईआर ली नहीं। अब देखिए, बाबा साहब आम्बेडकर का नाम है जिस पर, वो बाबा साहब आम्बेडकर का स्मारक है, उसका रिकॉर्ड हमारे पास है। उसको एक कॉन्ट्रैक्टर ने बगैर किसी को बताए चारों तरफ से टीन लगाकर अंदर ही अंदर उसने तोड़ दिया। तो एकदम इस प्रकार की कृति उसने किया और उसके ऊपर एफआईआर नहीं हुई। बड़े आश्चर्य की बात है। जो हुआ उसके बाद फिर हमने आंदोलन किया, काफ़ी उसका विरोध किया, निवेदन दिया, मंत्रालय में भी दिया, सेक्रेटरी को दिया, मंत्री को दिया, सबको दिया। तो गवर्नमेंट ने इसका कोई जवाब नहीं दिया हमको, कोई जवाब हम, हमारे पास गवर्नमेंट के पास से आया नहीं। उल्टा अभी सरकार ने एक अधिसूचना निकाली है कि ये जो परिसर है चवालीस एकड़ का, इसको हम पर्यटन क्षेत्र करके विकसित करेंगे, घोषित करेंगे। ये अधिसूचना अभी निकली है एक महीना पहले। तो हमारा सवाल ये है कि आपने टेंडर पहले किया, वो ज़मीन दे दिया उसको, उसने स्मारक भी तोड़ लिया, उसके साथ कंसेशन एग्रीमेंट भी तैयार किया, के बाद भी सरकार की तरफ से कोई एक्शन नहीं हो रही है। तो हमने अपना आंदोलन का कार्यक्रम किया है जिसमें हम लोग आने वाले समय में पांच जगह पर nagpur में संविधान चौक में 19 नवंबर, उसके बाद, उसके बाद इंदौरा चौक जो है वहाँ पर 22 नवंबर, मेडिकल चौक 24 नवंबर, शताब्दी चौक 27 नवंबर, उसके बाद माटे चौक 30 नवंबर, इस प्रकार से हम लोग धरने आंदोलन करने जा रहे हैं जिसमें nagpur की जनता शामिल होगी। उसके बाद 2 दिसंबर से लेकर तो 6 दिसंबर तक जिलाधिकारी कार्यालय के सामने हम उपोषण करने जा रहे हैं। 5 दिन का उपोषण रहेगा जो हम सरकार की नींद, सरकार को नींद में से जगाने के लिए कर रहे हैं, लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए कर रहे हैं और लोगों को खास तौर से युवाओं को पता चलना चाहिए इसलिए कर रहे हैं। उसके बाद में जब यहाँ पर nagpur में विधानसभा का अधिवेशन होगा तो उसमें हम 20 तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी को हम लोग निवेदन देने वाले मोर्चा के द्वारा, हम बड़ा मोर्चा निकालेंगे, विधानसभा जाएंगे, वहाँ पर मुख्यमंत्री जी को निवेदन देंगे। लेकिन अभी ये जो अधिवेशन है उसको होने को एक महीना टाइम है और अभी अधिसूचना का जो कार्यक्रम है, लोगों से आक्षेप या ऑब्जेक्शन बुलाना, ये काम चल रहा है। तो मीन वाइल हम लोग मुख्यमंत्री साहब को हम लोग निवेदन देने के लिए मंत्रालय जाएंगे।
2021 में ध्वस्त किए गए भवन की जगह को व्यावसायिक उपयोग के लिए उपयोग में किया जा रहा है, जिसका डॉक्टर अंबेडकर सांस्कृतिक भवन की ओर से विरोध किया गया, लेकिन राज्य सरकार ने इस पर आंखें मूंद रखी है। तो अंत में डॉक्टर अंबेडकर सांस्कृतिक भवन परिसर अंबाझरी बचाव कृति समिति की ओर से आंदोलनों का सिलसिला शुरू किया जा रहा है। 19 नवंबर को संविधान चौक, 22 नवंबर को इंदौरा चौक, 24 नवंबर को मेडिकल चौक, 27 नवंबर को शताब्दी चौक और 30 नवंबर को माटे चौक पर विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। उसके बाद 2 से 6 दिसंबर तक कलेक्टर कार्यालय के समक्ष अनशन और 20 दिसंबर को विधान भवन में पदयात्रा निकाली जाएगी। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद के दौरान दी गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur।